Audio Jungle.
नमस्कार। NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां ujiarpur थाना क्षेत्र के पतैली पश्चिमी पंचायत स्थित सूरजपुर गांव में पिछले दिनों मारपीट की घटना में घायल हुए वृद्ध की शुक्रवार 11 नवंबर 2022 की अहले सुबह करीब 7 बजे संदिग्ध स्थिति में मौत हो गई, जिसके बाद मृतक के आक्रोशित परिजनों ने शव को सूरजपुर गांव स्थित बाबूलाल चौक पर रखकर Samastipur ujiarpur मुख्य मार्ग को जाम कर आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग करने लगे। सूचना मिलने के बाद जाम स्थल पर पहुंचे ujiarpur थाना के सहायक पुलिस अवर निरीक्षक राजीव रंजन कुमार तथा प्रशिक्षु पुलिस अवर निरीक्षक अश्वत्थामा कुमार ने मृतक के परिजनों तथा स्थानीय लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया तथा शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल Samastipur भेज दिया। घटना के संबंध में प्राप्त जानकारी के अनुसार ujiarpur थाना क्षेत्र के पतैली पश्चिमी पंचायत निवासी विलेश सहनी तथा धर्मेंद्र सहनी के बीच बीते 7 नवंबर 2022 की संध्या पुराने विवाद को लेकर झगड़ा व मारपीट हो गया था, जिसमें दोनों ओर से करीब आधा दर्जन लोग घायल हो गए थे, जिनका इलाज ujiarpur प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में कराया गया था तथा दोनों ओर से दिए गए आवेदन के आलोक में ujiarpur थाना ने भी जांच उपरांत प्राथमिकी दर्ज कर घटना के अनुसंधान में लग गई थी। इसी बीच दूसरे पक्ष के लखन सहनी की मौत शुक्रवार 11 नवंबर 2022 की अहले सुबह संदिग्ध स्थिति में हो गई, जिसके बाद मृतक के परिजनों ने प्रथम पक्ष के धर्मेंद्र सहनी व उनके परिजनों पर मारपीट से हुई मौत का आरोप लगाते हुए मृतक के शव के साथ ujiarpur Samastipur मुख्य मार्ग को बाबूलाल चौक पर जाम कर दिया और धर्मेंद्र सहनी व उनके परिजनों के खिलाफ मृतक लखन सहनी की हत्या करने का आरोप लगाकर उसे गिरफ्तार करने के लिए ujiarpur पुलिस पर दबाव बनाने लगी, जिसके बाद ujiarpur पुलिस भी आरोपित के घर छापामारी करने पहुंची, लेकिन आरोपित सभी व्यक्ति घर छोड़कर फरार थे, जिसके बाद स्थानीय स्तर पर बातचीत कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। वहीं इस घटना के आरोपित व्यक्ति धर्मेंद्र सहनी का कहना है कि उन लोगों के ऊपर लगाया गया आरोप बिल्कुल गलत व बेबुनियाद है। मृतक लखन सहनी विगत कई वर्षों से बीमार थे, जिनका इलाज भी मृतक के परिजन करा रहे थे। वह इस कदर बुरी तरह बीमार थे कि कुछ दिनों तक तो वे अपने बिस्तर से भी उठ पाने में असमर्थ थे। संभव है कि उनकी मौत बीमारी के कारण ही हुई होगी और उन लोगों को बेवजह इस मामले में घसीटा जा रहा है। वहीं स्थानीय सूत्रों की माने तो मृतक लखन सहनी व आरोपी धर्मेंद्र सहनी एक दूसरे के पड़ोसी हैं। विगत कुछ माह पूर्व ही धर्मेंद्र सहनी ने अपनी बेटी अनुपम कुमारी की शादी सरायरंजन थाना क्षेत्र के एक गांव में किया था। शादी के करीब तीन माह बाद मार्च 2022 में अचानक अनुपम कुमारी सरायरंजन थाना क्षेत्र स्थित अपने ससुराल से गायब हो गई। लड़की के गायब होने के बाद पता चला कि मृतक का पोता व स्वर्गीय कमल सहनी का बेटा दीपक कुमार ने अपने कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर उसका अपहरण कर लिया है, जिसके बाद गायब नवविवाहिता के ससुराल वालों ने दीपक कुमार के खिलाफ सरायरंजन थाना में अपनी बहू अनुपम कुमारी के अपहरण कर लिए जाने से संबंधित मामला दर्ज करा दिया। इसी बीच एक माह पूर्व दीपक के परिजनों ने उक्त नवविवाहित युवती व दीपक कुमार को माननीय न्यायालय में सदैव हाजिर करवाकर एक सौ चौसठ का बयान करवा दिया और नवविवाहिता अनुपम कुमारी व दीपक कुमार को फिर से कहीं अन्यत्र भेज दिया। जब इसकी जानकारी अनुपम कुमारी के मायके वालों को हुई तो उसने दीपक के परिजनों से लड़की को उसे वापस करने को कहा, जिस पर अपहरण के आरोपित दीपक कुमार के परिजनों ने लड़का व लड़की के बारे में अज्ञान बनते हुए उन्हें कुछ भी मालूम नहीं है कहने लगे, जिसके बाद लड़की के परिजन चुप हो गए और अपने घर वापस आ गए। सूत्रों का यह भी बताना है कि विगत कुछ दिनों से मृतक लखन सहनी के परिजन अपहृत लड़की के पिता को लड़की के बारे में तरह तरह की बातें कहकर जलील व अपमानित किया करते थे, जिसकी जानकारी अपहृत लड़की के घर की महिलाओं को हो गई और इसी बात को लेकर 7 नवंबर 2022 को मृतक लखन सहनी व अपहृत लड़की के घर की महिलाओं के बीच कहासुनी हो गई और बात मारपीट तक पहुंच गई, जिससे संबंधित शिकायती आवेदन पत्र भी दोनों पक्षों ने उजियारपुर थाना को उपलब्ध कराया था, जिस आवेदन पर प्राथमिकी दर्ज कर अनुसंधान जारी ही थी कि इसी बीच एक पक्ष के लखन सहनी की अचानक संदिग्ध स्थिति में मौत हो गई और इस पूरे घटनाक्रम का रुख ही पलट गया। हालांकि अब तो मृतक के मौत की असली वजह तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल पाएगा। अभी तक के लिए बस इतना ही। नमस्कार।
पूर्व विवादित एक घटना था जिसमें आपस में दो पक्षों में मारपीट हुई और उसी में से एक पक्ष के बूढ़े शरीर होने के कारण लखन जी की मृत्यु हो गई। मार अंदरूनी था। इस पर मैं हमारे जो भी डॉक्टर साहब थे उन्होंने मैं सही ढंग से संज्ञान नहीं लिया, उसका सही फिजिकल टेस्ट नहीं किया। मृत्यु होने के बाद सारी पब्लिक जो है काफी आक्रोश में है और आज चौराहे को जाम करके अपनी मांग रख रही है कि हमें न्याय मिले।
एक लखन सहनी वार्ड पाँच सूरजपुर के थे। आज से चार पाँच दिन पहले लड़ाई झगड़ा का वो हुआ था। एक धर्मेंद्र सहनी हैं उन्हीं लोग के साथ। और लड़ाई झगड़ा के क्रम में वो घायल हो गए थे। घायल होने के बाद आज सुबह में उनका देहांत हो गया। लोग को समझ में आया कि जैसे उसी लड़ाई झगड़ा में मारपीट हुआ है, उसी के वजह से उनका डेथ हुआ है। ये लोग प्रशासन के यहाँ गए तो प्रशासन से इनको बढ़िया सहयोग नहीं मिला, इसीलिए ये लोग आकर के बाबूलाल चौक पर लहास को रख करके रोड जाम कर दिए।